देखिए, सबसे पहली बात, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी 10 दिन, 20 दिन या एक महीने में नहीं होती है। हर एग्ज़ाम को सफिशिएंट टाइम देना ही पड़ता है। जैसा कि अब 2020 का नेट का एग्ज़ाम हो ही चुका है, आपको पेपर देखकर पता चल भी गया होगा आपका रिजल्ट कैसा रहेगा, और थोड़ा बहुत जो डाउट है वो आंसर की के आने के बाद क्लियर हो जाएगा। I hope कि जिन्होंने मेहनत की है उसका फल उनको ज़रूर मिले, लेकिन जिनका नहीं हो पाएगा वो निराश ना हो। आपके पास अभी भी टाइम है, आप नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कीजिए और जो आपने इस बार गलतियां की हैं उनको प्लीज़ समझिए और उन पर काम कीजिए ताकि 2021 में आपका नेट जेआरएफ हो पाए। अब हम बात करते हैं जो गलतियां अक्सर आप लोग अपनी प्रिपरेशन के टाइम में करते हैं। सबसे पहली गलती, लोग सिस्टमेटिक वे से पढ़ाई नहीं करते हैं। शेड्यूल नहीं होता है, कोई स्ट्रेटेजी नहीं होती है, बस जब मन किया बुक उठाई, जब मन हुआ नहीं पढ़ा। देखिए, ऐसे तो आप इस एग्ज़ाम को कभी क्लियर नहीं कर सकते। मैं ये नहीं कहती कि आप 10 घंटे रोज़ाना पढ़ो, लेकिन हाँ, 4 से 5 घंटे आपको डेली पढ़ना ही होगा। Second one is limited study material. देखिए, ज़्यादातर लोग ढेर सारी बुक्स खरीद लेते हैं, पढ़ते भी हैं, बट एट the end वो रिवाइज कुछ नहीं कर पाते और याद भी उनको कुछ नहीं रह पाता, और रिजल्ट वही कि उनका अटेम्प्ट रह जाता है। इसलिए आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है वो आपको पता होना चाहिए ताकि आप सही कंटेंट पढ़ो और आपको उसका फ़ायदा हो। Now the third one, that is right strategy. देखिए, इस एग्ज़ाम के लिए आपके पास सही स्ट्रेटेजी होनी बहुत ज़रूरी है। फिलहाल मैं आपके साथ अपनी स्ट्रेटेजी शॉर्ट में शेयर करती हूँ। देखिए, मैंने अपनी प्रिपरेशन ऐसे स्टार्ट की कि मैंने पहले सिलेबस लिखकर अपनी टेबल पर लगाया, फिर एक यूनिट उठाई, सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी ग्रेजुएशन और मास्टर्स की बुक्स ली और उससे उनके NOTES बनाए। अगर उसमें भी कोई टॉपिक रह जाता था तो मैं गूगल करके उसको नोट डाउन साथ के साथ कर लिया करती थी। और सबसे ज़रूरी बात, जैसे ही एक यूनिट अच्छे से पढ़ लेती थी उसको बाद में मैं उसी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाती थी। मुझे साथ के साथ पता चल जाता था कि कौन सा टॉपिक मुझे और अच्छे से पढ़ना है। आपने जो भी पढ़ा है उसको अगर आप साथ के साथ क्वेश्चन सॉल्व करके अपनी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट कर लेंगे तो आपको एग्जाम टाइम में कोई दिक्कत ही नहीं होगी। देखिए, ये स्ट्रेटेजी मेरे बहुत काम आई और आपके भी आएगी, क्योंकि आप लोग पढ़ तो सब लेंगे, बहुत अच्छे से रिवीजन भी कर लेंगे, लेकिन अगर आपने क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं किए तो एग्ज़ाम टाइम में क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इसलिए यही बेस्ट है कि आप या तो पर्टिकुलर टॉपिक पढ़कर उसके क्वेश्चंस लगाइए या फिर आप एक एक यूनिट करके उसके क्वेश्चंस लगाइए, और हाँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर ही रिलाई कीजिए। Next is over confidence. देखिए, हम में से कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको लगता है कि भाई इस सब्जेक्ट को हमने 7 साल से पढ़ा है, इसको क्लियर करना बड़ी बात नहीं है, हमें सिर्फ पेपर 1 पे ध्यान देना चाहिए और पेपर 2 को लास्ट के डेज में देख लेंगे।
ठीक है, अब ये जो आपने अंडर एस्टिमेट किया है पेपर टू को, वो आपकी सबसे बड़ी गलती है। लास्ट के कुछ दिनों में आपने इन सात सालों में जो पढ़ा है वही नेट का सिलेबस है, नो डाउट, बट क्या आप इतना सारा इतने अच्छे से याद रख पाओगे या कर पाओगे कि एग्ज़ाम हॉल में ऑप्शंस में आप कंफ्यूज ना हो? जी नहीं, आपको दोनों ही पेपर को सफिशिएंट टाइम और इम्पोर्टेंस देनी ही होगी। आपने एग्ज़ाम क्लियर करके उस सब्जेक्ट को यानी पेपर टू को आपने या तो पढ़ाना है या फिर उसी फील्ड में रिसर्च करनी है। अब इसके लिए आपको उस पर कमांड रखनी ही होगी। सबसे पहले आप बेसिक्स पढ़िए, फिर स्टैंडर्ड बुक्स पढ़िए, फिर अपने NOTES बनाइए। Next one is misuse of previous year papers. The thing is कि आप वीडियोस देखकर ये समझ बैठते हो कि सामने वाले ने उन क्वेश्चंस को याद किया है और उनमें ही कुछ क्वेश्चन आए होंगे। अब ये जो रेपिटेशन वर्ड है ये क्वेश्चंस पर नहीं टॉपिक्स पर आता है, या मैं यूँ कहूँ कि रिलेटेड टॉपिक्स पर फिट होता है। पेपर में ओनली वन परसेंट ही क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, वो भी पाँच सात या दस साल पुराने। अब उन छः सात क्वेश्चंस के पीछे आप दस साल के पेपर्स तो नहीं रटोगे, वो बेसलेस है। The correct use is this, आपने PREVIOUS YEAR PAPERS उठाने हैं और उनको यूनिट वाइज सॉर्ट आउट करना है। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन इसका फ़ायदा ये होगा कि एक तो आपको, अ, ये पता चलेगा कि उन टॉपिक्स यानी कि उन टॉपिक्स का जो रिपीट होते हैं। दूसरी बात आपको ये पता चलेगी कि किस किस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं। पेपर का पैटर्न एनालिसिस आप कर पाओगे कि कैसे कैसे ट्रेंड आया, कैसे कैसे चेंजेस आए हैं, और ये चीज़ आप में से बहुत लोग सिर्फ आलस की वजह से नहीं करते हैं। I must say previous year papers are the key to success if they are used wisely. So in last I would like to say that don't work like a donkey, do the work like smart donkey, because hard work से ऊपर स्मार्ट वर्क होता है।